Hello everyone, welcome back in my study channel Vandana Study Point. आप सभी अच्छे होंगे, अपनी तैयारी अच्छे से कर रहे होंगे स्टूडेंट। आज हम जो टॉपिक डिस्कस करेंगे स्टूडेंट वो है हमारा उष्णकटिबंधीय चक्रवात। ठीक है, तो उष्णकटिबंधीय चक्रवात ये हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक है from our world geography syllabus. ठीक है, तो इसे हम देखेंगे। हम ये भी देखते हैं स्टूडेंट की जो हमारे चक्रवात है, ठीक है, कई बार चक्रवात हमारे साल हर साल आते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से ये हमारा करंट में भी चलता है क्योंकि cyclones वगैरह हमारे आते ही रहते हैं। तो आज हम पढ़ेंगे उष्णकटिबंधीय चक्रवातों के विषय में। ठीक है, बहुत इजी वे में हम पढ़ते हुए चलेंगे ताकि सारी चीज़ें इजीली आपको स्टेप बाय स्टेप क्लियर होते चलें। ठीक है, कि उष्णकटिबंधीय चक्रवात हमारा क्या है। तो देखिए, सिंपल डेफिनेशन में अगर आप समझेंगे स्टूडेंट्स तो क्या है हमारा एक जो गोलाकार रूप में, ठीक है, आपको एक जो चक्रवात जैसा क्या दिखेगा, जैसे एक तूफान जैसा है, ठीक है, बवंडर जैसा ये एक आपको उठता हुआ जो दिखेगा, ठीक है, ये हमारा क्या होता है, ये हमारा एक इतना ज़्यादा भयंकर तूफान होता है, ठीक है, कि ये चक्रवात जैसा गोलाकार उसमें आकार में ये हमारा दिखता है, एक ऊपर को ये बढ़ता हुआ जाता है। तो यही हमारा क्या कहलाता है, ये हमारा कहलाता है cyclone, cyclone या चक्रवात, उष्णकटिबंधीय चक्रवात। अब ये जो चक्रवात है इनकी उत्पत्ति कहाँ पे होती है? इनकी उत्पत्ति ज़्यादातर स्टूडेंट कहाँ होती है, महासागरों में ही होती है। ठीक है, भारत में ये बंगाल की खाड़ी वगैरह में आते हैं। ठीक है, वैसे कई जगहों पे चीन सागर, ठीक है, प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर, तो बहुत जो हमारे जो सागर हैं, ठीक है, वर्ल्ड मैप में आपने देखे होंगे जितने भी हमारे सागर हैं, महासागर हैं, उन पे क्या होती है इसकी, इस चक्रवात की एक उत्पत्ति होती है। ठीक है, उत्पत्ति होती है, ये एक तीव्र एक गोलाकार रूप में एक बवंडर टाइप का होता है और खूब सारा तूफान, खूब सारी जो हवाएं एक जगह पे इकट्ठी हो जाती हैं, वही क्या कहलाती है, वही हमारी एक cyclone का रूप ले लेती है और यही हमारा क्या कहलाता है, उष्णकटिबंधीय चक्रवात कहलाता है। ठीक है, तो ये हो गया स्टूडेंट। बाकी <clears throat> साथ ही साथ जब हम देखते हैं, ठीक है, जब इसमें जो एक हवाएं होती हैं, ठीक है, क्योंकि ये एक हवाएं होती हैं जो क्या होती है, तूफान का रूप ले लेती हैं। तो जो मान लीजिए इसमें हवाएं हो रही है, ठीक है, जैसे ये हमारा एक क्या है, उष्णकटिबंधीय चक्रवात का, ठीक है, सेंटर मान लिया हमने, तो इसका क्या है, इसके सेंटर में क्या होता है, हमेशा निम्न वायु दाब होता है। ठीक है, तो इसका केंद्र क्या होता है, जो उष्णकटिबंधीय चक्रवात है उसके केंद्र में क्या होता है, हमेशा लो प्रेशर होता है। ठीक है, निम्न वायुदाब होता है। तो जो हवाएं होती है, ठीक है, बाहर से एक हाई प्रेशर की हवाएं हमारी क्या होती है, इसके अंदर आती हैं। ठीक है, ये हमारी क्या है, सब हाई प्रेशर की हवाएं हैं। ठीक है, हाई प्रेशर या हम क्या कह सकते हैं इसे, तीव्र वायु दाब। ठीक है, तो जब हमारी तीव्र वायु दाब की हवाएं, ठीक है, बाहर से क्या होती है, अंदर को आ रही है, अंदर को आती है, तो ये क्या करती है, हाई प्रेशर से निम्न लो प्रेशर की तरफ आती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करती हैं, ये इकट्ठी होती हैं और इसीलिए यहाँ पे क्या होती है, महासागरों में हमारी किसकी उत्पत्ति होती है, cyclones की उत्पत्ति हो रही है, ठीक है। तो ये दो चार चीजें हैं स्टूडेंट इसके विषय में बहुत ही सिंपल, ठीक है, कि हवाएं किस प्रकार आती है, बाहर से एक बहुत तेजी से एक हवाएं आती है और निम्न वायुदाब की उसमें अंदर की ओर उसमें आकर्षित होती है और वहाँ पे क्या होता है, हमारा उष्ण जो कटिबंधीय चक्रवात है उसकी हमारी क्या होती है, उत्पत्ति होती है, ठीक है। अब जैसा हमने देखा ये क्या है, हमारा एक आक्रामक तूफान है, ठीक है। उष्णकटिबंधीय चक्रवात क्या है हमारा, ये एक बहुत ही आक्रामक तूफान है, ठीक है। इसमें क्या होता है, अगर जहाँ पे ये चक्रवात आते हैं, ठीक है, वहाँ पे विस्तृत विनाश होता है, ठीक है, कहीं पे बाढ़ आती है, कई तरीके की चीज़ें होती हैं। जैसे हम देखते हैं केरला और तमिलनाडु वाले जो स्टेट्स हैं हमारे, ठीक है, वहाँ पे भी कई बार क्या होती है, बाढ़ वगैरह आती है, cyclone भी आती है। अभी हाल ही में, ठीक है, 2022 में इस साल का पहला चक्रवात एक आसानी चक्रवात भी आया था, उस पर मैंने स्पेशल एक अपना Lecture बनाया हुआ है, ठीक है, क्योंकि वो वर्ष 2022 का हमारा पहला चक्रवात है। तो आसानी cyclone क्या है, अगर आपको उसके विषय में जानना है तो आप पीछे के लेक्चर्स में उसके बारे में देख सकते हैं, उसमें मैंने सारी चीज़ें आपको बहुत ही ज़्यादा डीप में जाके उसमें उस Lecture में समझा रखी है, ठीक है। तो आज हम सिंपली खाली उष्णकटिबंधीय चक्रवातों के विषय में पढ़ेंगे। हमारे उष्णकटिबंधीय चक्रवात है, ठीक है, तो इनकी उत्पत्ति कहाँ पर होती है स्टूडेंट, तो इनकी उत्पत्ति के लिए कुछ ना कुछ एक परिस्थितियाँ ऐसी होनी चाहिए जहाँ पे इनकी हमारी उत्पत्ति हो रही है, ठीक है। कहाँ पे होती है इनकी उत्पत्ति, एक तो ऐसा बृहद समुद्री सतह, ठीक है, जहाँ पे क्या होता है, temperature more than 27 degree centigrade होता है, 27 डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक जिस जहाँ पे टेम्परेचर होता है वहाँ पे हमारी इसकी उत्पत्ति होती है, ठीक है। साथ ही साथ जहाँ पे निम्न वायुदाब का क्षेत्र होता है वहाँ भी क्या होती है, इसकी उत्पत्ति होती है, ठीक है। जहाँ पे पवनों की दिशा क्या होती है, पवनों की दिशा अपोजिट होती है और उसकी दिशाओं में क्या होता है, एक अंतर होता है, ठीक है। वहां पे हमारी किसकी उत्पत्ति हो रही है, उष्णकटिबंधीय चक्रवातों की उत्पत्ति हो रही है। जहां पे हमारा क्या हो रहा है, कोरलोसिस बल का प्रभाव है, ठीक है, कोरलोसिस जो बल है हमारा उसका जो प्रभाव है वहां पे ही क्या हो रहा है, उष्णकटिबंधीय चक्रवातों की उत्पत्ति हो रही है, ठीक है। तो उष्णकटिबंधीय चक्रवात क्या है, ठीक है, कहाँ पे इनकी उत्पत्ति हो रही है, ठीक है, और <clears throat> साथ ही साथ इनकी जो दिशा है, ठीक है, जैसे हम देखते हैं कि उत्तरी गोलार्ध है, ठीक है, दक्षिणी गोलार्ध है, तो वहां पे इनकी दिशा कैसी है, तो उत्तरी गोलार्ध है जो, ठीक है, वहां पे इनकी दिशा क्या होती है, पूरब से पश्चिम की ओर होती है, ठीक है, पूरब से पश्चिम की ओर, ठीक है, मतलब कैसी है, घड़ी की सुइयों की दिशा के विपरीत है, ठीक है, पूरब से पश्चिम की ओर। और दक्षिणी गोलार्ध में क्या होती है, घड़ी की सुइयों की दिशा में होती है, ठीक है। तो आइए देख लेते हैं, अगर मेंस में ये आपका टॉपिक आता है तो आपको किस तरीके से इसमें आंसर राइटिंग करनी है, वो मैं आपको आज इसमें करके दिखाती हूँ स्टूडेंट, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहले हम इसकी एक डेफिनेशन दे देंगे कि हमारा उष्णकटिबंधीय चक्रवात क्या है, ठीक है। तो उष्णकटिबंधीय चक्रवात के विषय में आपको दो चार लाइनों में डेफिनेशन अपनी दे देनी है, ठीक है, कि उष्णकटिबंधीय चक्रवात प्रायः कहाँ आते हैं, महासागरों में आते हैं, ठीक है। उष्णकटिबंधीय जो चक्रवात हमारे कहाँ आ रहे हैं, प्रायः महासागरों में आ रहे हैं, ठीक है। उष्ण कटिबंधीय चक्रवातों में, ठीक है, बाहर से आने वाली, ठीक है, जो स्टूडेंट मैंने आपको बताया था अभी देखिए आप, मैं उसी को डेफिनेशन में ही लिख रही हूँ, ठीक है, कुछ अलग नहीं है डेफिनेशन हमारी। उष्णकटिबंधीय चक्रवातों में बाहर से आने वाली तीव्र हवाएं, ठीक है, तीव्र हवाएं है वो तीव्र हवाएं, ठीक है, बाहर से आने वाली तीव्र हवाएं या बाह्य दाब से कह सकते हैं, ठीक है, तीव्र हवाएं अंदर की ओर निम्न वायु दाब की ओर आती है, ठीक है, निम्न वायु दाब की ओर आती है, ठीक है। यह क्या है, एक हमारा आक्रामक तूफान है, ये भी आप बता सकते हो कि यह क्या है, एक आक्रामक तूफान है। इससे प्रतिवर्ष क्या होता है, हर साल ही होता है लगभग, ठीक है, प्रतिवर्ष तूफान, बाढ़, ठीक है, तूफान बाढ़ कई तरीके की चीजें होती हैं इसमें, ठीक है, विस्तृत विनाश इत्यादि होता है, ठीक है। ये सारी चीजें हैं। इससे उत्पत्ति हमने देख ली कहाँ हो रही है, महासागरों में हो रही है, ठीक है। अब इसमें क्या हो रहा है, जो चक्रवात है, ठीक है, हाँ ठीक हो गया, इतनी चीज ठीक है हमारी। बाकी इसमें जो चक्रवात है, ठीक है, ये चक्रवात 20 डिग्री अक्षांश से गुजरते हैं, ठीक है, ये जो चक्रवात है हमारे 20 डिग्री अक्षांश से गुजरते हैं, ठीक है। ये चक्रवात 20 डिग्री अक्षांश से गुजरते हैं और इनमें क्या होती हैं, इनमें हमारी एक वाताग्र प्रणालियां नहीं होती हैं, ठीक है। जो इसमें वाताग्र प्रणालियां होती हैं वो क्या होती है स्टूडेंट, इसमें नहीं होती है, ठीक है। ठीक है स्टूडेंट, ये देख ली हमने इसकी, ये हमारी इसकी डेफिनेशन हो गई, ठीक है। इतनी चीजें हो गई। अब हमें क्या बताना है इसके बारे में कि इसकी उत्पत्ति हमारी कहाँ पे हो रही है, कैसे हो रही है, ठीक है। तो इसकी उत्पत्ति के विषय में हमें बताना है, ठीक है, उत्पत्ति हमें इसके विषय में बताना है। और साथ ही साथ हमें क्या बताना है स्टूडेंट कि इसमें हमें एक ये चीज़ भी दिखानी है कि उष्ण जो हमारा चक्रवात है, ठीक है, उसकी दिशा कैसी है, उत्तरी गोलार्ध में कैसी है और जो दक्षिणी गोलार्ध है वहां पे इसकी दिशा कैसी है, ठीक है। तो देखिए, जैसे मान लीजिए ये हमारा उत्तरी गोलार्ध है, ठीक है। तो उत्तरी गोलार्ध में मैंने क्या बताया था आपको, पूरब से पश्चिम की ओर होती है इसकी दिशा, ठीक है। पूरब हमारा यहाँ है, पश्चिम हमारा यहाँ है, तो पूरब से पश्चिम की ओर इसकी दिशा ऐसी है। तो हम देखते हैं घड़ी कैसे चलती है, हमारी क्लॉकवाइज है, तो यहाँ पे क्या है, इसकी जो दिशा है, ठीक है, दिशा चक्रवात की ये कैसी है, घड़ी की सुइयों के विपरीत है, ठीक है। साथ ही साथ ये हमारा दक्षिणी गोलार्ध, ठीक है, तो दक्षिणी गोलार्ध मान लीजिए ये है, यहाँ पे इस जो इसकी दिशा है, ठीक है, यहाँ पे इसकी दिशा क्या होगी, घड़ी की सुइयों की दिशा में होगी, ठीक है, पूरब से पश्चिम की ओर ही है दोनों में ही, और यहाँ पे क्या है, घड़ी की सुइयों की दिशा के अनुरूप है, ठीक है, घड़ी की सुइयों की दिशा के अनुरूप, ठीक है। और यहाँ पे क्या है, यहाँ पे विपरीत है, ठीक है, घड़ी की सुइयों की दिशा के विपरीत। तो ये चीजें जो मैंने आपको इसमें समझाई स्टूडेंट, ये मैं यहाँ पे मेंशन लिख नहीं रही हूँ, ठीक है, आप चाहें तो वहां पे इसे लिख सकते हैं। अब हम देख लेते हैं कि इसकी उत्पत्ति की क्या है, इसकी उत्पत्ति के क्या क्या कारक है, ठीक है। जैसे जो मैंने अभी आपको बताया वो हमें यहाँ पे मेंशन करने हैं कि इसकी उत्पत्ति के का जो एक विकास हो रहा है, ठीक है, के कारक क्या क्या है हमारे। तो जैसे हमने देखा कि ऐसी बृहद समुद्री सतह जहां पर क्या है, ठीक है, बृहद समुद्री सतह जहां हमारा टेम्परेचर क्या है, जहां हमारा तापमान 27 डिग्री सेंटीग्रेड से क्या है, अधिक है, ठीक है। फर्स्ट पॉइंट इसका ये हो गया। दूसरा पॉइंट इसका हमारा क्या है, जहां कोरियोलिस बल का प्रभाव है, बल का प्रभाव होना, ठीक है। ये भी कंडीशन है इसकी कि यहाँ पे क्या होना चाहिए, एक तो टेम्परेचर जो है 27 डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक हो, ठीक है। दूसरी चीज हमारी कोरियोलिस बल हो, ठीक है। पवनें जो है, ठीक है, पवनें कैसी हो, ऊर्ध्वाधर पवनों की गति में अंतर हो, ठीक है। तो ऊर्ध्वाधर जो पवनें हैं की गति में अंतर हो, ठीक है। और चौथा क्या है स्टूडेंट कि निम्न वायुदाब का क्षेत्र हो, ठीक है। तो निम्न वायुदाब का क्षेत्र जहां होता है वहीं पे क्या होती है, इसकी उत्पत्ति होती है। और स्टूडेंट हम ये देखते हैं कि जो हमारा एक उष्णकटिबंधीय चक्रवात है, ठीक है, जो ये वाला चक्रवात है इसका केंद्र में ही क्या होता है, इसके जो केंद्र है उसमें निम्न वायुदाब ही होता है, ठीक है, लो प्रेशर होता है। और वहीं पे क्या होती है, बाहर से जो एक हवाएं हैं वो अंदर की ओर आकर्षित होती है, ठीक है। निम्न वायुदाब क्षेत्र का होना, ठीक है। ये सारी क्या है स्टूडेंट, इसकी एक परिस्थितियां हैं, ठीक है। समुद्री तल पर ऊपरी अभिसरण, समुद्री तल पर क्या होना चाहिए, ऊपरी एक अभिसरण होना चाहिए। हम देखते हैं स्टूडेंट, ठीक है, कि इसकी जो उत्पत्ति है, ठीक है, उत्पत्ति भी कहाँ हो रही है, महासागरों में ही हो रही है। महासागरों में इसकी जो उत्पत्ति हो रही है वो क्या कहाँ होती है, जो उनके ऊपरी तल है, ठीक है, वहीं पे इसकी उत्पत्ति क्या होती है, होती है, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं स्टूडेंट उष्णकटिबंधीय चक्रवात के विषय में, ठीक है। इसकी ये जो दिशा है उत्तरी गोलार्ध में कैसी है, एंटी क्लॉकवाइज है। दक्षिणी गोलार्ध में कैसी है, क्लॉकवाइज है, ठीक है, पूरब से पश्चिम की ओर ही, ठीक है। महासागरों में इसकी उत्पत्ति हो रही है, बवंडर टाइप का तूफान है, प्रतिवर्ष हमारा ये आता है, ठीक है। ये इसके हमने उत्पत्ति के कारक देख लिए कि कहाँ कहाँ पे किस किस जगह पे इसकी एक उत्पत्ति हो रही है, ठीक है। अब हम देख लेते हैं जैसे जनरली जो स्टूडेंट ये भारत में जहाँ पे आते हैं, ठीक है, बंगाल की खाड़ी में ही ज़्यादातर आते हैं, ठीक है। अरब सागर में भी आते हैं मोस्टली, ये ज़्यादातर कहाँ आते हैं, बंगाल की खाड़ी में आते हैं। अभी जो आसानी cyclone आया था वो भी हमारा कहाँ पे आया था, बंगाल की खाड़ी में ही आया था। और जो ये चक्रवात है इनका नामकरण भी RSMC centres के द्वारा किया जाता है, ठीक है। आप इन डिटेल्स में मेरे cyclone का जो एक मैंने अलग से आसानी cyclone का वीडियो बनाया था उसमें मैंने बहुत ज़्यादा कंप्लीटली डीप में जाके समझा रखा है, ठीक है। तो आप उस Lecture को अच्छे से देख लीजिए स्टूडेंट। और साथ ही साथ स्टूडेंट जो हमारे ये उष्णकटिबंधीय चक्रवात है, ठीक है, तो उष्णकटिबंधीय जो चक्रवात है इनको जगह जगह पे अपना अलग अलग नामों से जाना जाता है, ठीक है। जो हमारे जैसे उष्णकटिबंधीय चक्रवात है, ठीक है, जैसे हिंद महासागर में इसे क्या कहा जाता है, हिंद महासागर में ये चक्रवात के नाम से जाने जाते हैं, ठीक है। हिंद महासागर में ये चक्रवात के नाम से जाने जाते हैं।
ठीक है, दक्षिणी चीन सागर में या चीन समझ लीजिए, ठीक है, दक्षिणी चीन सागर या चीन में, ठीक है, किस नाम से जाने जाते हैं ये? टाइफून नाम से जाने जाते हैं, ठीक है। तो चीन में ये किस नाम से जाने जाते हैं? टाइफून नाम से जाने जाते हैं। इसी तरीके से हमारा ऑस्ट्रेलिया है, ऑस्ट्रेलिया में ये किस नाम से जाने जाते हैं? ये cyclone आते हर जगह हैं, ठीक है स्टूडेंट। तो महासागरों में इनकी उत्पत्ति हो रही है, लेकिन इनका जो नाम है एक अलग अलग जगह जगह पे इनको अलग अलग नामों से जाना जाता है, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया में इन्हें किस नाम से जाना जाता है? विली विलीज नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो ऑस्ट्रेलिया में इन्हें विली विलीज नाम से जाना जाता है, ठीक है। इसी तरीके से हमारा इसे अटलांटिक जो महासागर है वहां पे क्या कहा जाता है? हरिकेन नाम से ये जाने जाते हैं, ठीक है। तो अटलांटिक महासागर में ये किस नाम से जाने जाते हैं? हरिकेन नाम से जाने जाते हैं, हरिकेन, ठीक है। तो ये है स्टूडेंट। और जो हमारा भारत है, हमारे भारत में ये इसकी उत्पत्ति कहाँ पे हो रही है स्टूडेंट? इसकी उत्पत्ति होती है जो वो बंगाल की खाड़ी में होती है, ठीक है, ठीक है। यहाँ पे हमारा बंगाल की खाड़ी है, तो यहाँ पे इसकी उत्पत्ति होती है, ठीक है, बंगाल की खाड़ी में। जनरली ये यहाँ से इस तरीके से हमारा उत्तर पश्चिम की ओर जाता है, ठीक है। तो इसीलिए जो हमारे यहाँ के साउथ के स्टेट्स हैं, तमिलनाडु, केरला वगैरह, यहाँ पे क्या आता है, अत्यधिक यहाँ पे जो cyclone आते हैं, ठीक है, इधर से गुजरते हैं, तो इसीलिए यहाँ पे क्या होती है, अक्सर यहाँ पे बाढ़ वगैरह आती है, ठीक है। ये सारी चीजें हैं। और हमने इसका देखा कि केंद्र में कैसे है, इसका केंद्र में क्या है, सेंटर जो है वो लो प्रेशर का है, ठीक है, लो प्रेशर का इसका हमारा सेंटर है। और जो बाहर से एक तीव्र हवाएं हैं, ठीक है, हाई प्रेशर की हवाएं क्या होती है, अंदर की ओर आती हैं, ठीक है। इसीलिए इसमें क्या है, इसकी उत्पत्ति में क्या है, यहाँ पे हमारा 27 डिग्री सेंटीग्रेड से प्लस हमारा टेम्परेचर होना चाहिए और लो प्रेशर हमारा इसका होना चाहिए, कोरोलोसिस जो फोर्स है इसमें, ठीक है, वो इसमें होना चाहिए, ठीक है। जो ऊर्ध्वाधर पवनों की गति है उनमें अंतर होना चाहिए। तो ये था स्टूडेंट आज का टॉपिक जो हमने डिस्कस किया, ये हमारा geography से था, उष्णकटिबंधीय चक्रवातों के विषय में। अगर आपकी कोई डाउट्स है, कोई क्वेरीज हैं, तो आप मुझसे इसके बारे में पूछ सकते हैं, ठीक है स्टूडेंट। आपको इसी तरीके से अपनी कोशिश करनी है कि कोई भी आपको टॉपिक मिल रहा है, जैसे हमने देखा आज जो मैंने आपको लिख के दिखाया, ये हमारा मेंस की एक आंसर राइटिंग में ही आ गया, ठीक है। तो मेंस आंसर राइटिंग में हमने देखा आज का अपना टॉपिक कौन सा, उष्णकटिबंधीय चक्रवात की हमें कैसे करना है, ठीक है। डेफिनेशन हमने देख लिया अपना कि उष्णकटिबंधीय चक्रवात क्या है, प्रायः महासागरों में आते हैं। उष्णकटिबंधीय चक्रवातों में बाहर से आने वाली जो तीव्र हवाएं हैं, ठीक है, अंदर की ओर निम्न वायु दाब की ओर आती हैं, ठीक है। यह एक आक्रामक तूफान है, ठीक है। इससे क्या होता है, प्रतिवर्ष तूफान, बाढ़, विस्तृत विनाश इत्यादि होता है। ये चक्रवात क्या होते हैं, 20 डिग्री अक्षांश से गुजरते हैं। इनमें क्या होती है, वाताग्र प्रणालियां नहीं होती है स्टूडेंट, ठीक है। ये चीज़ भी आपको ध्यान में रखनी है। ये बवंडर के रूप में होते हैं, ठीक है स्टूडेंट, इस तरीके से उठते हैं, ठीक है। ये तूफान की तरह एक बहुत सारी हवाएं होती हैं जो एक बवंडर के रूप में उत्पत्ति इसकी होती है, ठीक है, ऊपर को उठते हैं और ये क्या करते हैं, cyclone का हमारा रूप ले लेते हैं। उत्पत्ति के विकास के कारक क्या है कि बृहद समुद्री सतह का होना, जहाँ तापमान क्या है मोर देन 27 डिग्री सेंटीग्रेड है, कोरियोलिस बल का प्रभाव वहाँ पे होना चाहिए, ठीक है, ऊर्ध्वाधर पवनों की गति में अंतर होना चाहिए, निम्न वायुदाब का क्षेत्र होना चाहिए, समुद्री तल पर अभिसरण होना चाहिए, ठीक है। जगह जगह पे हमारे इन चक्रवातों को अलग अलग नामों से जाना जाता है। हिंद महासागर में इसे चक्रवात ही कहा जाता है, दक्षिणी चीन सागर में, ठीक है, इसे टाइफून नाम से जाना जाता है, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया में इसे विली विलीस कहा जाता है और पश्चिमी, ठीक है, जो अटलांटिक महासागर है वहाँ इसे हरिकेन नाम से जाना जाता है। नॉर्मली जो यहाँ पे हमारे इंडिया में आते हैं, बंगाल की खाड़ी में उत्पन्न होते हैं, ठीक है, बंगाल की खाड़ी में आते हैं, बाढ़ और विस्तृत विनाश इत्यादि वगैरह केरला और तमिलनाडु में हमें देखने को मिलता है, ठीक है। दिशा कैसी है इसकी, उत्तरी गोलार्ध में पूरब से पश्चिम की ओर है, दक्षिणी गोलार्ध में भी पूरब से पश्चिम की ओर ही है, बट उत्तरी गोलार्ध में इसकी जो दिशा है वो एंटी क्लॉकवाइज है एंड दक्षिणी गोलार्ध में इसकी जो दिशा है वो क्लॉकवाइज है, ठीक है। तो ये था स्टूडेंट आज का Lecture. आपको Lecture अच्छा लगा है तो लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, चैनल से आप नए जुड़े हैं तो सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिए और इसी तरीके से अपनी स्टूडेंट तैयारी करते रहिए। आपके कोई डाउट्स हैं, कोई क्वेरीज हैं तो आप मुझसे टेलीग्राम के माध्यम से, ठीक है, पूछ सकते हैं। टेस्ट सीरीज आपको चाहिए तो आप परचेस कर सकते हैं। और स्टूडेंट अपनी एक अच्छे से, बहुत अच्छे से तैयारी करिए क्योंकि टाइम हमारा कम है। बस आपको इसी 2 महीने में अपनी एक अच्छे से, इतनी अच्छे से तैयारी करनी है कि आप मेंस को क्लियर करके इंटरव्यू तक भी पहुंच सके, ठीक है। तो thank you student, इसी तरीके से अपनी एक तैयारी करते रहिए। All the best.